धन्यवाद रैली में देश की प्रधान मंतुरी नरेंद्र मोदी पहुच चुके हैं तस्वीरे आप अपनी टीवी स्क्रीन पर देख रहे हैं देश की प्रधान मंतुरी नरेंद्र मोदी इस वक्त धन्यवाद रैली में पहुच चुके सीते तस्वीरे आप देख रहे हैं रामनी लमैदान से दान मंतुरी नरेंद्र मोदी का आपर स्वागत किया जा रहा है मनोश्तिवारियों और तमाम बीज़ेपी के बड़े नेतावाँ पर मौझूद है उनका स्वागत किया जा रहा है सुरक्षा के लिहाज से C.A.E. के लिहाज से बड़ी रैली मानी जा रही है सभी की नजरे चाहे पक्षो चाहे वेपक्षो चाहे आम जनता हो सभी की नजरे आज इस रैली पर टिक चुकी है कि आखिर देश को क्या संबोधित करते हैं प्रधार मंतुरी नरेंद्र मोदी और इस वक्त रैली में पहुच चुके हैं बीजेपी नेताओं ने उनका स्वागत किया है बीजेपी के प्रदेश अध्यक्ष मनोश दिवारी भी वहाँ पर मौझूद है और भीड देखकर आप अंदाजा लगा सकते हैं कि रैली को समर्थन देने के लिए कहां कहां से प्रदेश रामलिला मैदान भरा हुआ है डॉक्टर हर्श वर्दन इस वक्त मंच पर मौझूद है और सभी की निगाहे ठीकी हुई है यहाँ पर देश की प्रदान मंतुरी नरेंद्र मोधी की संबोधन पर धन्यवाद रैली में पियाम मोधी पहुच चुके हैं तमाम मैं बार बार आप तक कर टोटल नियूज इबात पहुचा रहा है कि तमाम मुद्दों के लिए आज से रैली बेहद महत्पूर्ण होने वाली है पूरा देश रैली पर नज़रे ठिकाये हुए है क्योंकि यह ना सिर्फ यह ना दुर्खित कॉलोनियों का मुद्दा है बलकि यह विशाल रैली विधानसवा चुनाओ का बिगुल है जो बीजेपी फूग चुकी है आज से दिल्ली में ऐसे में सीए पर प्रदान मंतरी के संबोधन पर सबकी नज़रे जरूर ठीकी होंगी साथी देखा जाए तो आज से बीजेपी की सही मायनों में विधानसवा चुनाओ की तयारिया शुरू हो चुकी है तो देश ब्रदान मंतरी नरेंदर मोदी ये खुद दिल्ली में चुनाओी बिगुल फूगते हुए नज़र आएंगे वहीं बात की जाएगा सुरक्षा की तो सुरक्षा के लियास से रैली बेहर मातपूर्ण है क्योंगी खुफिया विभाग ने यहाँ पर कहा था कि अब हमें ये तैय करना है कि दूशित पानी देने वाले जिल्ली के अंदर जो एका नेसप्वर जिसमें सर्जिकल स्टाइक का विरोग किया जिसमें बाला कोट का विरोग किया जिसमें हमारे आर्मी के जमानों की प्रतिमा योगता उनकी वीवता के उपर प्रशिन चिन झाल